दोस्तों, हिंदी ऑडियो बुक knowledge में आपका स्वागत है और द पावर बुक के दूसरे अध्याय के बारहवें पार्ट में। अगर इससे पहले के पार्ट आपने नहीं सुने तो वो भी सुन लें, जिनका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और कुछ पार्ट के लिंक आपको ऊपर आई बटन पर और कुछ पार्ट के लिंक जब ये वीडियो समाप्त होगी तो एंड स्क्रीन पर भी मिल जाएँगे। और हाँ दोस्तों, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में बने बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें। ये बिल्कुल फ्री होता है, इसका कोई भी पैसा नहीं लगता। इससे होगा यह कि मैं जब भी कोई अन्य वीडियो अपलोड करूँगा तो उसकी जानकारी आपको तुरंत मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं द पावर बुक दूसरे अध्याय का बारहवां पार्ट। हमारी कल्पना की शक्ति के बारे में खोजें जारी हैं और भविष्य में हमें इसकी शक्ति के बारे में और ज़्यादा जानकारी मिलेगी। अब तक वैज्ञानिक कुछ विशेष मिरर सेल्स प्रतिबिंबन कोशिकाएँ खोज चुके हैं। कल्पना करते समय भी ये कोशिकाएँ मस्तिष्क के उन्हीं क्षेत्रों को सक्रिय करती हैं जो सचमुच शारीरिक कार्य करते समय सक्रिय होते हैं। इसका अर्थ यह है कि आप जो अनुभव करना चाहते हैं उसकी कल्पना करने मात्र से ही आपका मस्तिष्क तत्काल वैसी ही प्रतिक्रिया करता है जैसे यह वास्तविक हो। यदि आप अतीत या भविष्य की किसी चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं तो आप इस समय उसकी कल्पना कर रहे हैं। आप इस समय उसे महसूस कर रहे हैं। आप इस समय उसकी फ्रीक्वेंसी पर हैं और आकर्षण के नियम को आपकी ओर से यही संदेश प्राप्त हो रहा है। यदि आप अपने सपने की कल्पना कर रहे हैं तो आकर्षण के नियम को इसी समय उसका संदेश मिल रहा है। याद रखें, आकर्षण के नियम पर समय का बंधन नहीं चलता, उसके लिए तो सिर्फ वर्तमान पल महत्वपूर्ण होता है। यदि आपको किसी मनचाही चीज़ को पाने में विलंब होता है तो ऐसा इसलिए है क्योंकि वह चीज़ जिस फ्रीक्वेंसी पर है उस एहसास की फ्रीक्वेंसी पर पहुँचने में आपको समय लग जाता है। अपनी मनचाही चीज़ की फ्रीक्वेंसी पर पहुँचने के लिए आपको उसके प्रति प्रेम अभी महसूस करना होगा। जब आप खुद को भावना की उस फ्रीक्वेंसी पर पहुँचा देते हैं और उसे कायम रखते हैं तो आपकी इच्छा चाहे जो हो पूरी हो जाती है। आपको जिस चीज़ की भी ज़रूरत या इच्छा है वह चीज़ पहले से ही आपकी है। यह कल्पना और एहसास करके अपनी सारी इच्छाओं को साकार करें, अपनी हर ख्वाहिश पूरी करें। ऐसा कहा था दोस्तों नेविल गॉडर्ड ने, जो कि रहे थे 1905 से 1972 तक। यह एक नवविचारवादी लेखक थे।
जब आप घटित हो चुकी किसी घटना के बारे में वाकई रोमांचित होते हैं और अद्भुत महसूस करते हैं तो उस ऊर्जा को पकड़ लें और अपने सपने की कल्पना करें। आप जो चाहते हैं उसके लिए अपनी रोमांचक भावनाओं की शक्ति का दोहन करने के लिए आपको कल्पना की तीव्र कौंधों और अपने सपने को महसूस करने की ही ज़रूरत है। यही तो खेल है, यही तो मज़ा है, यही तो अपने जीवन का निर्माण करने का आनंद है। शक्ति के बिंदु, प्रेम की कुंजी। पहला, अपने जीवन में प्रेम की चरम शक्ति देखने के लिए आपको वैसे प्रेम करना होगा जैसे आपने पहले कभी नहीं किया। दूसरा, सिर्फ प्रेम देखें, सिर्फ प्रेम सुनें, सिर्फ प्रेम बोलें और पूरे दिल से सिर्फ प्रेम ही महसूस करें। तीसरा, आप कितना ज़्यादा प्रेम महसूस कर सकते हैं उसकी कोई ऊपरी सीमा या बंधन नहीं है और वह सब आपके भीतर है। आपका निर्माण प्रेम से हुआ है। चौथा, हर दिन अपनी प्रिय चीज़ों को चुनकर और महसूस कर कर आकर्षण के नियम को बताएँ कि आपको किन चीज़ों से प्रेम है। पांचवा, अपने एहसास के तरीके को बदलने या अच्छी भावनाओं को बढ़ाने के लिए अपनी प्रिय और पसंदीदा चीज़ों की मानसिक सूची बना लें। छठा, आपको हर दिन ज़्यादा से ज़्यादा प्रेम करना चाहिए। सातवां, हर दिन अपने आसपास की प्रिय चीज़ों को ज़्यादा से ज़्यादा देखने की कोशिश करें। कृतज्ञता की कुंजी। पहला, जब भी आप कृतज्ञता महसूस करते हैं, आप प्रेम देते हैं। दूसरा, जीवन में आपको जो भी मिला है, हर उस चीज़ के लिए कृतज्ञ रहें जो आपको अतीत में मिला है। जीवन में आपको जो भी मिल रहा है, हर उस चीज़ के लिए कृतज्ञ रहें जो आपको अभी वर्तमान में मिल रहा है। आप अपने जीवन में जो भी चाहते हैं उसके लिए इस तरह कृतज्ञ रहें जैसे वह आपको मिल चुका है जो आप भविष्य में चाहते हैं। आपकी कृतज्ञता आपके जीवन की अच्छी चीज़ों को कई गुना कर देती है। कृतज्ञता नकारात्मक भावनाओं से निकलकर प्रेम की शक्ति के दोहन तक पहुँचाने वाला पुल है। कृतज्ञता की शक्ति से फ़ायदा उठाने के लिए हर दिन इसका अभ्यास करें। जब भी आपके साथ कोई अच्छी चीज़ हो, धन्यवाद दें। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वह चीज़ कितनी छोटी है, बस धन्यवाद दें।
आप जितनी ज़्यादा कृतज्ञता महसूस करते हैं, उतना ही ज़्यादा प्रेम देते हैं और आप जितना ज़्यादा प्रेम देते हैं, आपको उतनी ही ज़्यादा अच्छी चीज़ें मिलती हैं। फुर्सत का हर पल कृतज्ञ होने और अपनी प्रिय चीज़ों को कई गुना करने का अवसर है। खेल की कुंजी। जब आप खेलते और मज़े लेते हैं तो आपको वाकई अच्छा महसूस होता है और आपके जीवन में अच्छी परिस्थितियाँ सचमुच आ जाती हैं। दूसरा, जीवन आनंद से भरपूर होना चाहिए। तीसरा, आकर्षण के नियम को यह पता नहीं होता कि यह आपकी कल्पना है या वास्तविकता है, इसीलिए आप कल्पना और खेल द्वारा जो भी देंगे वही वास्तविक बन जाएगा। चौथा, आपकी मनचाही चीज़ जो भी हो, अपनी कल्पना का इस्तेमाल करें, खेल ईजाद करें और खेलें। अपनी मदद के लिए ज़्यादा से ज़्यादा अभिनय सामग्री का इस्तेमाल करें। पांचवा, ऐसा अभिनय करें जैसे आपकी मनचाही चीज़ इसी समय आपके पास आ चुकी है। जब भी आप प्रबल भावना के साथ इसे महसूस करते हैं तो आप इसे आकर्षण के नियम की ओर भेज देते हैं और आपकी मनचाही चीज़ आपको मिल जाती है हर बार। छठा, यदि आपको किसी मनचाही चीज़ के मिलने में विलंब होता है तो ऐसा इसलिए है क्योंकि वह चीज़ जिस फ्रीक्वेंसी पर है उस एहसास की फ्रीक्वेंसी पर पहुँचने में आपको समय लग जाता है। सातवां, जब आप घटित हो चुकी किसी घटना के बारे में वाकई रोमांचित होते हैं और अद्भुत महसूस करते हैं तो उस ऊर्जा को पकड़ लें और अपने सपने की कल्पना करें। गरीब महसूस करने से ही मनुष्य गरीब होता है, ऐसा कहा है दोस्तों रैल्फ वाल्डो एमरसन ने, जो कि रहे थे 1803 से लेके अठारह ईस्वी तक। यह एक अंतर्ज्ञानवादी लेखक थे। धन के बारे में आपके मन में कैसी भावनाएँ हैं, आप कैसा महसूस करते हैं? ज़्यादातर लोग कहेंगे कि उन्हें धन से प्रेम है, लेकिन यदि उनके पास पर्याप्त पैसे नहीं हैं तो इसका अर्थ यह है कि दरअसल पैसे के बारे में उनके मन में अच्छी भावनाएँ नहीं हैं। दूसरी ओर, यदि किसी के पास उसकी ज़रूरत के हिसाब से सारा पैसा है तो इसका मतलब यह है कि पैसे के बारे में उसकी भावनाएँ अच्छी हैं। इस तरह आप एक ही पल में यह जान सकते हैं कि पैसे के बारे में आपकी भावनाएँ क्या हैं।
यदि आपके पास ज़रूरत का सारा पैसा नहीं है तो इसका मतलब है कि आपके मन में पैसे के बारे में अच्छी भावना या एहसास नहीं है। अपने आसपास देखने पर आप पाएँगे कि ज़्यादातर लोग पैसे को लेकर अच्छा महसूस नहीं करते, क्योंकि दुनिया की अधिकांश धन दौलत केवल 10 प्रतिशत लोगों के हाथों में ही है। अमीरों और बाकी लोगों में इकलौता फ़र्क यह है कि अमीर लोग धन के बारे में बुरी भावनाओं के बजाय अच्छी भावनाएँ ज़्यादा रखते हैं, जबकि बाकी लोग अच्छी भावनाओं के बजाय बुरी भावनाएँ ज़्यादा रखते हैं। दोनों में बस इतना ही अंतर होता है। आखिर पैसे के संबंध में अधिकांश लोगों की भावनाएँ अच्छी क्यों नहीं होती? इसका कारण यह नहीं है कि वे गरीब घर में पैदा हुए या गरीबी में पले बढ़े, क्योंकि ज़्यादातर अमीर लोगों ने भी शून्य से ही शुरुआत की थी। पैसे के संबंध में अधिकांश लोगों की भावनाएँ बुरी इसलिए होती हैं क्योंकि इस बारे में उनकी धारणाएँ नकारात्मक होती हैं और ये नकारात्मक धारणाएँ उनके अवचेतन मन में बचपन में ही भर दी जाती हैं। जैसे, हमारे पास इसे खरीदने के पैसे नहीं हैं, पैसा बुरा है, अमीर लोग बेईमान होते हैं, अमीर बनने की इच्छा गलत है और आध्यात्मिक नहीं है, ज़्यादा पैसे का मतलब है कड़ी मेहनत। बचपन में आप अपने माता पिता, शिक्षकों या समाज की हर बात को बिना सोचे समझे सच मान लेते हैं। इसीलिए आपको एहसास ही नहीं होता कि आप धन के बारे में नकारात्मक धारणाओं के साथ बड़े हुए हैं। विसंगति यह है कि आपको यह सिखाया जाता है कि धन की इच्छा गलत है, लेकिन उसके साथ ही यह भी बताया जाता है कि आपको जीवन यापन के लिए पैसे कमाने हैं, भले ही इसके लिए कोई अप्रिय कार्य करना पड़े। शायद आपको यह भी बताया गया हो कि आजीविका के लिए आप कुछ तयशुदा कार्य ही कर सकते हैं और उनकी सूची सीमित है। इनमें से कोई भी बात सही नहीं है। जिन लोगों ने आपको ये बातें बताई, दरअसल दोष उनका भी नहीं है। वे इन्हीं बातों को सच मानते और महसूस करते थे, इसीलिए उन्होंने आपको भी यही बताया। लेकिन आपको यह नहीं भूलना चाहिए कि इन धारणाओं को सिखाने वाले अधिकांश लोगों की आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं होती। धन संबंधी नकारात्मक धारणाओं की वजह से आकर्षण का नियम उनकी आर्थिक स्थिति को नकारात्मक या अप्रिय बना देता है।
अब आप यह सीख रहे हैं कि जीवन बिल्कुल अलग तरीके से काम करता है। अगर आपके जीवन में पैसा कम है तो इसका कारण सिर्फ इतना है कि पैसे के बारे में आप अच्छी भावनाओं की तुलना में बुरी भावनाएँ ज़्यादा दे रहे हैं। जब आपको एहसास हो जाता है कि किसी चीज़ की कमी नहीं है तो पूरा संसार आपका हो जाता है। ऐसा कहा है दोस्तों लाओ त्सू जी ने, जो कि रहे थे लगभग 600 सदी ईसा पूर्व। ये ताओवाद के संस्थापक थे। प्रेम चुंबक की तरह धन को चिपका लेता है। मेरी खुद की आर्थिक पृष्ठभूमि कमज़ोर थी। मेरे माता-पिता के मन में ज़्यादा पैसे की हसरत नहीं थी, लेकिन इसके बावजूद वे पैसे को महीने भर चलाने की समस्या से अक्सर जूझते थे। इसीलिए बड़े होते समय अधिकांश लोगों की तरह ही पैसे के बारे में मेरी धारणाएँ भी नकारात्मक ही थी। लेकिन बड़े होने के बाद मैं यह बात समझ गई कि अपनी परिस्थितियाँ बदलने के लिए मुझे अपनी धन संबंधी धारणाओं को बदलना होगा। मैं यह बात जान गई कि मुझे पूरी तरह बदलना होगा ताकि धन ना सिर्फ मेरे पास आए बल्कि मुझसे चिपका रहे। मैं यह देख सकती थी कि अमीर लोग ना सिर्फ पैसे को अपनी ओर आकर्षित करते हैं बल्कि उसे अपने से चिपका भी लेते हैं ताकि वह उनके पास ही बना रहे। यदि आप दुनिया का सारा धन हर व्यक्ति को बराबर बराबर बांट दें तो कुछ ही समय बाद आप एक अजीब बात देखेंगे। सारा पैसा दोबारा मुट्ठी भर लोगों के हाथों में पहुँच जाएगा। यह आकर्षण के नियम की वजह से होगा, जो प्रेम की भावना के अनुरूप काम करता है। इस कारण पैसे के बारे में अच्छी भावनाएँ रखने वाले ये मुट्ठी भर लोग चुंबक की तरह पैसे को दोबारा अपनी ओर खींच लेंगे। दुनिया की सारी धन दौलत प्रेम की शक्ति से ही चलती है और आकर्षण के नियम के हिसाब से चलती है। यह सर्वव्यापी और बुनियादी सिद्धांत सभी चीज़ों, हर दर्शन, हर धर्म और हर विज्ञान में निहित है। प्रेम के नियम से बच पाना संभव नहीं है। ऐसा कहा था दोस्तों चार्ल्स हानेल ने, जो कि रहे थे अठारह से उन्नीस सौ उनचास तक। यह एक नवविचारवादी लेखक थे।
यदि आप आकर्षण के नियम की झलक देखना चाहते हो तो लॉटरी जीतने वाले लोगों के जीवन पर नज़र डालें। उन्होंने पूरे दिल से लॉटरी जीतने की कल्पना और एहसास किया। उन्होंने लॉटरी जीतने के सपने देखे, उसके बारे में बातें की। उनके मन में यह शंका नहीं रही कि वे लॉटरी जीत भी पाएँगे या नहीं। उन्होंने इस बात की योजना बनाई और कल्पना की कि लॉटरी जीतने पर वे क्या करेंगे, और वे सचमुच जीत गए। लेकिन लॉटरी जीतने के बाद उनके जीवन में जो हुआ, उससे पैसा चिपकने या ना चिपकने की पूरी सच्चाई सामने आ जाती है। लॉटरी जीतने के बाद कुछ वर्षों में ही अधिकांश व्यक्तियों का सारा पैसा चला जाता है। यही नहीं, लॉटरी जीतने से पहले वे जितने कर्ज में थे, उससे भी ज़्यादा कर्ज में डूब जाते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि लॉटरी जीतने के लिए तो उन्होंने आकर्षण के नियम का इस्तेमाल किया, लेकिन पैसा आने के बाद अपनी धन संबंधी भावनाएँ नहीं बदली। पैसे के बारे में उनका एहसास और धारणाएँ नकारात्मक थीं, जिस वजह से उनका सारा पैसा चला गया। पैसा उनसे चिपक नहीं पाया। जब आप पैसे के बारे में अच्छा महसूस नहीं करते तो आप इसे विकर्षित करते हैं। ऐसे में जब आप पैसे के बारे में अच्छा महसूस नहीं करते तो आप इसे विकर्षित करते हैं। ऐसे में यह आपसे कभी नहीं छिपकेगा। यदि आपको उम्मीद से ज़्यादा या अतिरिक्त पैसा मिल जाता है, तब भी कुछ ही समय बाद आप पाएँगे कि यह आपके हाथों से फिसल चुका है। ज़्यादा खर्च हो जाएगा, चीज़ें खराब हो जाएँगी और हर तरह की अप्रत्याशित परिस्थितियाँ सामने आ जाएँगी, जो आपके पैसे को पानी की तरह बहा देंगी और ख़त्म करवा देंगी। तो फिर कौन सी चीज़ पैसे को चिपका कर रखती है? प्रेम। प्रेम ही वह आकर्षण की शक्ति है जो आपको पैसा दिलाती है और प्रेम ही वह शक्ति भी है जो पैसे को आपसे चिपकाती है। इसका इस बात से कोई लेना देना नहीं है कि आप अच्छे इंसान हैं या नहीं। इस बारे में किसी शक की गुंजाइश ही नहीं है, क्योंकि आप खुद को जितना समझते हैं उससे कहीं ज़्यादा अनूठे और उत्कृष्ट हैं। पैसे को अपने पास लाने और खुद से चिपकाने के लिए आपको पैसे से प्रेम करना होगा और उसके बारे में अच्छा महसूस करना होगा। फिलहाल अगर आपके पास पैसा कम है और आपके क्रेडिट कार्ड का कर्ज बढ़ रहा है तो इसका मतलब यह है कि आपके पास पैसे को खुद से चिपकाने की शक्ति नहीं है और आप इसे विकर्षित कर रहे हैं।
इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि इस वक्त आपकी आर्थिक स्थिति कैसी है। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि इस वक्त आपकी कंपनी, देश या दुनिया की आर्थिक स्थिति कैसी है। निराशाजनक स्थिति जैसी कोई चीज़ नहीं होती। कुछ लोग उन्नीस सौ उनतीस की महामंदी के बावजूद संपन्न हुए क्योंकि वे प्रेम और आकर्षण के नियम को जानते थे। इस नियम के अनुरूप जीते हुए उन्होंने अपनी हर मनचाही चीज़ की कल्पना की, उसे महसूस किया और इस तरह अपने युग की विपरीत परिस्थितियों पर विजय पाई। यदि हमारा जीवन अच्छा है तो समय भी अच्छा है। हम अपना समय खुद बनाते हैं, जैसे हम होते हैं वैसा ही समय होता है। ऐसा कहा था दोस्तों सेंट ऑगस्टीन ऑफ हिप्पो ने, जो कि रहे थे तीन सौ चौवन से 430 तक। यह एक धर्मशास्त्री और धर्मगुरु थे। प्रेम की शक्ति हर बाधा या बुरी स्थिति से पार पा सकती है। प्रेम की शक्ति की राह में दुनिया की समस्याएं बाधा नहीं बन सकती। चाहे स्थिति आशाजनक हो या निराशाजनक, आकर्षण का नियम उतनी ही प्रबलता और शक्ति से काम करता है। ओके दोस्तों, इसी के साथ ये वीडियो समाप्त करते हैं। मिलते हैं आपसे इस वीडियो के नेक्स्ट पार्ट में और किसी अन्य वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। और हाँ दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में बने बेल के आइकन को प्रेस कर दें। ये बिल्कुल फ्री होता है, इसका कोई पैसा नहीं लगता। इससे होगा या कि मैं जब भी कोई अन्य वीडियो अपलोड करूँगा या इसका नेक्स्ट पार्ट अपलोड करूँगा तो उसकी जानकारी आपको तुरंत मिल जाएगी। और महत्वपूर्ण जानकारी अच्छी लगी तो अपने दोस्तों में, मित्रों में, प्रियो में, प्रियजनों में शेयर करें और लाइक करें, कमेंट करें। धन्यवाद।